शिप के गुरों ने जहां पवित्र मनी महिश डल में उतर कर पवित्र शनान का शुभरम किया वही शिरी दशनाम अखाडे की छडी ने भी मनी महिश पहुंच कर डल में डुपकी लगाई यहीं शिप के गुरों ने डल जील में उतर कर उसे पार किया तो डल की चारों तरफ खड़े शदालू ने जोर जोर से शिप के जयकारे लगा कर पूरिक शित्रगों गुंजैमान कर दिया हर तरब से शिप के जयकारे शुरू हो गए देखते ही देखते एक के बाद एक शदालू डल में डुपकी लगाने लगे इस पावन मौके पर साथ हजार शदालू ने पवित्र डल में डुपकी लकाए यह पावन सनान मंगरवार दोपहर तक चारी रहा कौर तलब है कि शिरीकृष्ण जन्मास्टमी को यह पवित्र यात्रा आधिकारिक रूप से शुरू हो जाती है और आधास्टमी के सनान के साथ की अस्वाफ हो जाती है अब की बार इस पावन यात्रा पर शदालू की संख्या रिकॉर्ड तोड रही है सभी शिप के जैकारों के बीच खून को जमा देने वाले डल के बरफीले पानी में उतर गई प्रशाशन की माने तो अब की बार पूरी यात्रा के दोन करीब पांच लाग शदालू ने मनिमहिश के लाश के दर्शनों के साथ साथ डल में टुप किल गई उस समय द्रिशे अपने आप में अलोकी करने वाला था जब भर मौर से गए शिप के गुरों ने मनिमहिश पहुंचकर सनान के शुब मूर्थ का कुछ देर के लिए इंतजार किया और जैसे ही पवितर डल को पार करने की खड़ी आई तो वे सभी शिप के जैकारों के बीच खुन को जमा देने वाले डल की बरफीले पानी में उतर गए जब तक ये शिप के गुर एक छोर से दूसरी छोर तक नहीं पहुँचे तब तक डल की चारों तरफ हाथ चोड़े खड़े शधालू शिप के जैकारों से कैलाश को कुँचे मान करते रहे इस द्रिश्य को जिस किसी ने भी देखा उसने खुद को धन्य वर्शो भाग्य शाली बताया इस मौके पर देश की विविन अखाडों से आई महंत्वसाध होने भी भोली के जैकारों के बीच पवित्र धर्चील में शनान कर अपनी यात्रा को संपूर्ण किया ब्यूरी पूर्ट की शेनल